हेलो गाइस, तो इस पार्ट में ग्रैंडपा को पता चल गया था कि जियायो ने वेवे के साथ गलत किया था। तो सेकंड अंकल वहाँ से जाने लगते हैं, पर येतिंग रोक लेता है कि इतनी भी क्या जल्दी है जाने के लिए। असल में उसे पता चल गया था कि अंकल ने उसे गलत मेडिसिन देने के लिए किसी को हायर किया था और वो मेड भी आकर एडमिट कर लेती है और कहती है कि मैंने आपके कहने पर यह सब कुछ किया, प्लीज मुझे बचा लीजिए। पर वो कहते हैं कि मैं तुम्हें नहीं जानता। ये सब कुछ जानने के बाद ग्रैंडपा उस पर गुस्सा करते हैं कि तुमने घर में एक स्पाई रखा था और उन दोनों बाप बेटे पर गुस्सा करते हैं कि तुम दोनों ने कंपनी में बहुत मैस क्रिएट कर दी। अब जब ये कोमा से बाहर आ गया है तो मैं कल ही बोर्ड मीटिंग रखकर उसका पोजीशन उसे वापस कर दूंगा, कहकर उन दोनों पर गुस्सा करते हुए वहाँ से जाने के लिए कहते हैं। उसके बाद यतिंग से कहते हैं अच्छा हुआ कि तुम कोमा से बाहर आ गए, ये तो मिरेकल हो गया। और वो वेवे के बारे में बताते हैं कि ये गु फैमिली की डॉटर है, इसका हमारे ऊपर एक बहुत बड़ा फेवर है, अगर ये स्टूपिड नहीं होती तो मैं इसे तुम्हारी वाइफ एक्सेप्ट कर लेता, अगर तुम उससे डिवोर्स लेना भी चाहते हो तो तुम्हें उसकी केयर करना होगा। ये सुनकर तो वो शॉक्ड हो जाता है। तो ग्रैंडपा पूछते हैं क्या तुम उससे डिवोर्स नहीं लेना चाहते? यतिंग कहता है मैं इससे डिवोर्स लेना चाहता हूँ पर इससे कोई कॉन्टेक्ट नहीं रखना चाहता। वो ये फूल बनते हुए कहती है कि कैसा डिवोर्स, और सोचती है कि कैसे लोग हैं, जब चाहे मैरिज कर रहे हैं और जब चाहे छोड़ दे रहे हैं। ग्रैंडपा कहते हैं ये कैसा रहेगा कि तुम यतिंग को अपना ब्रदर बना लो, पर वो कहता है कि मैं तुम्हारा कोई ब्रदर ब्रदर नहीं हूँ, तुम्हें यहाँ से चले जाना चाहिए। तो वो कहती है कि तुम एक लायर हो, अभी अभी तो तुमने कहा था कि तुम मुझे प्रोटेक्ट करोगे और अभी तुम ऐसा कह रहे हो। इस पर ग्रैंडपा भी उस पर गुस्सा करने लगते हैं कि तुम इतने हार्टलेस कैसे हो सकते हो, भले ही तुम उसे पसंद नहीं करते पर तुमने उसे मैरिज किया है और तुम्हें उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना चाहिए। तो वो कहता है आपको क्या लगता है कि ये मैरिज के बाद स्टूपिड बनी है? मैंने किसी को इसके बारे में पता लगाने के लिए कहा था तो पता चला कि ये पहले से ही स्टूपिड है। गु फैमिली ने हमें फूल बनाया। ये सुनते ही ग्रैंडपा गुस्सा करने लगते हैं कि उन लोगों की हिम्मत कैसे हुई ये सब करने की, और मैंने भी इसके नाम पर एट परसेंट शेयर कर दिया, ये तो गु फैमिली के लिए अच्छा होगा। तो यतिन कहता है कि मैं सब कुछ संभाल लूंगा और फिर सोचता है कि मुझे माफ करना वे वे ये बहुत डेंजरस हो सकता है, तुम्हें मेरे साथ नहीं रहना चाहिए और आज जो कुछ भी हुआ मैं नहीं चाहता कि दोबारा ऐसा कुछ भी हो। वही भी सोच रही थी कि ये तो मुझे भगाना चाहता है, मैं अभी फैंग फैमिली से नहीं जा सकती, मुझे अपने ग्रैंडमा के लिए अपने कजन को ढूंढना ही होगा। और वो नाराज होने की एक्टिंग करते हुए पीछे मुड़ जाती है और किसी को मैसेज करती है। उसके बाद यतिंग अपना काम कर रहा था, तभी उसे पता चलता है कि ऑनलाइन उसकी कोमा से बाहर आने का और उसके फुल वाइफ के बारे में न्यूज फैल रहा है। तभी ग्रैंडपा भी उसे फोन करते हैं और कहते हैं कि तुमने ऑनलाइन न्यूज देखा, ये सब कुछ क्या हो रहा है? तो वो उन्हें चिंता नहीं करने के लिए कहता है और कहता है कि मैं बहुत जल्दी इसे डील कर लूंगा। और फिर हमें पता चलता है कि ये सब कुछ वेवे ने करवाया है। तो उसका असिस्टेंट कहता है कि आप मेरे क्लासमेट से मिलने जा रहे हो? तो वो कहती है वो थोड़ा मिस्टीरियस है, मुझे उसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिला, पर मुझे इतना पता चला है कि वो जो भी केस हैंडल करती है वो हंड्रेड परसेंट विन करती है, अगर उसने हमारी हेल्प कर दी तो मैं ही विनर होंगी। वही जैसे ही को पता चलता है कि ये कोमा से बाहर आ गया है, वो अपनी मॉम से कहती है मुझे नहीं पता था कि वो इतनी जल्दी कोमा से बाहर आ जाएगा, अगर मुझे पता होता तो मैं ही उसे मैरिज कर लेती। पर डैड को तो इस बात की चिंता थी कहीं वो वेवे को वापस न भेज दे और वो कहते हैं कि मुझे वहाँ जाकर उनसे माफी मांगनी होगी। पर ये मना कर देती है कि किस बात की माफी, अब वो फूल फेंग फैमिली की यंग मिस्ट्रेस बन गई है और मैं ये बिल्कुल भी एक्सेप्ट नहीं कर सकती। जिस पर डैड गुस्से में उसे थप्पड़ मार देते हैं और कहते हैं कि मैं अपने फैमिली के बारे में सोच रहा हूँ और उस पर गुस्सा करते हुए वहाँ से चले जाते हैं। तो वो भी अपने डैड पर गुस्सा कर रही थी कि कुछ भी हो जाए मैं उस फूल से हार नहीं सकती। उसकी मॉम कहती है चाहे कुछ भी हो जाए मैं हमेशा तुम्हारे साथ दूंगी, कहकर वो उसे एक मेडिसिन देती है येतिंग को देने के लिए। ये देखकर वो बहुत ही खुश हो जाती है। दूसरी साइड वेवे अपनी आइडेंटिटी हाइड करके रिवेंज लेने के लिए किसी से हेल्प मांगने जाती है, पर वो और कोई नहीं बल्कि यतिंग ही था। पर उसने भी मास्क पहना था इसलिए दोनों एक दूसरे को नहीं पहचान पाते। तो यतिंग पूछता है सच बताओ तुम ये सब कुछ क्यों कर रही हो, पर वो कुछ खास नहीं बताती। तो वो उठकर जाते हुए कहता है कि जैसे कि तुम सच नहीं बता रही हो तो मुझे भी तुम्हारे साथ काम नहीं करना। पर वे रोकते हुए कहती है अगर मैं कहूँ कि मैं रिवेंज के लिए ये कर रही हूँ तो, तो वो ये कहकर वहाँ से चला जाता है कि मैंने तुम्हें एक चांस दिया था। तो वो सोचती है कि ये कितना कोल्ड है। नेक्स्ट सीन में यो फेंग फैमिली में आई थी और वो वेवे के इतने सारे ड्रेसेस और बैग्स देखकर कहती है ये सब कुछ तुम्हारा है। तो वो बताती है कि हाँ ग्रैंडपा ने मेरे लिए ये सब कुछ बाय किया है ताकि मैं अपने हस्बैंड के लिए पहन सकूं। तो वो कहती है कि तुम अपने हस्बैंड के लिए पहनोगी, तुम्हें पता भी है कि ये ड्रेस कैसे पहना जाता है। और वो उसे स्टूपिड कह देती है। तो वो कह रही थी कि मैं फूल नहीं हूँ। और फिर ये कहती है कि मैं तुम्हें बताती हूँ कि येतिंग की वाइफ कैसे बनते हैं। और सीन ये कट होता है। नेक्स्ट सीन में येतिंग को पता चलता है कि वेवे कंपनी आई थी और वो अभी नहीं मिल रही है, तो वो अपने बंदे को उसे ढूंढने के लिए भेज देता है। और फिर वो देखता है कि यो उसके ऑफिस में आई है। उसे देखकर वो शॉक्ड हो जाता है कि तुम यहाँ क्या कर रही हो, और वो पूछता है कि वेवे कहाँ है बताओ। तो वो कहती है कि वो टॉयलेट गई है, क्यों ना हम यहाँ बैठकर उसका वेट करें। और फिर उसे जूस देती है जिसमें उसने मेडिसिन मिलाया था, पर वो मना कर देता है और कहता है कि ये तुम्हारा ही आइडिया था ना यहाँ आने का, जल्दी से बताओ कि वो कहाँ है वरना मुझे ब्लेम मत करना रूड होने के लिए। वो कहती है मैंने उसे वापस भेज दिया, वैसे तुम्हें ऐसा क्यों लग रहा है कि मैं उसके बारे में तुम्हें बता दूंगी। यतिंग कहता है क्योंकि तुम्हारे पास और कोई ऑप्शन नहीं है। तो वो भी कहती है कि तुम्हारे पास भी और कोई चॉइस नहीं है, कहकर वो उस पर कुछ स्प्रे कर देती है और खुद पर भी स्प्रे कर देती है और उसके क्लोज आते हुए कहती है कि वो मैं हूँ जो तुमसे मैरिज करना चाहती है। पर वो उसे खुद से दूर करता है और गार्ड को कहकर उसे वहाँ से ले जाने के लिए कहता है। पर ये बोल रही थी कि मैं सच में तुम्हें लाइक करती हूँ और मैं उस फूल को छोड़ूंगी नहीं। और फिर यतिंग अपने बंदे को फोन करके पूछता है क्या तुम्हें वेवे मिल गई, उसे वापस लेकर आओ। तभी फोन कट हो जाता है और उसे वेवे के चिल्लाने की आवाज आई थी। वो दोबारा ट्राई करता है पर फोन नहीं लगता। वही वेवे को गाड़ी में चोट लग गया था तो ड्राइवर उसे माफी मांगता है कि मैं गड्ढा देख नहीं पाया था और कहता है कि मेरा फोन डेड हो गया है तो आपका फोन दीजिए, मैं यंग मास्टर को फोन करके बता देता हूँ वरना वो वरीड हो रहे होंगे। पर उसके फोन में भी बैटरी नहीं था तो वो जल्दी से घर चलने के लिए कहता है। वेवे सोचती है कि यतिंग ने अभी मुझे फोन क्यों किया था, लगता है कि वो दोनों माँ बेटी ने कोई डर्टी ट्रिक प्ले किया होगा। घर पहुंचने के बाद वेवे को जैसे ही लगता है कि यतिंग आ रहा है वो सोने की एक्टिंग करने लगती है। यतिंग नशे में उसके पास आता है और पूछता है कि तुम कहाँ चली गई थी, तो वो बताती है कि मैं रास्ता भूल गई थी तो ड्राइवर मुझे लेकर आया है। और उसे ब्रदर कहती है तो वो पूछता है कि तुम मुझे हस्बैंड क्यों नहीं बुला रही। वेवे बताती है कि सब लोगों ने मुझे हस्बैंड कहने से मना किया है, पर यतिंग उसे हस्बैंड कहने के लिए कहता है। उसे देखकर वेवे समझ आती है कि उसे ड्रग दिया गया है और वो पूछती है कि सिस्टर कहाँ है, क्या वो चली गई। पर वो उसके सामने दोबारा से उस लड़की का नाम लेने से मना करता है। तभी वो उसे देखकर कहती है कि तुम्हारे फेस को क्या हो गया, क्या तुम्हें गर्मी लग रही है, चलो मैं हेल्प कर देती हूँ कहकर उसे अनड्रेस कर रही थी, पर वो उसे दूर हो जाता है। और वो बहाने से ये सोचकर उसके बैग में बदमाश चेक कर रही थी कि कहीं यही मेरा कजन तो नहीं, पर वो उसे खुद से दूर करता है और कहता है कि तुम्हें ये सब कुछ करने के लिए किसने कहा।
जिस पर वो बताती है कि मेरे सिस्टर ने उसने बताया है कि वाइफ कैसे बनते हैं। तभी यतिंग कहता है तुम्हें पता भी है कि वाइफ क्या होता है, और वो उसे किस करने लगता है और फिर खुद को कंट्रोल करके वहाँ से चला जाता है। इससे तो वही भी शॉक्ड हो गई थी। और फिर यतिंग अपने रूम में जाने के बाद अपने डॉक्टर फ्रेंड को फोन करके बताता है कि मुझे ड्रग दिया गया है तो जल्दी से घर पर आओ। थोड़ी देर बाद वो आकर यतिंग को एंटीडोट दे देता है, जिससे वो ठीक हो गया था और सोच रहा था कि उसने वेवे को किस किया था। और फिर डॉक्टर से कहता है कि मुझे लगता है कि वेवे को लेकर मेरे दिल में फीलिंग्स है, पर वो तो फूल है, ऐसे में मैं तो परवट कहलाऊंगा। तो वो कहता है कि तुम सालों से वेजिटेटिव स्टेट में होने की प्रिटेंड कर रहे थे, शायद इसीलिए ये सब हुआ होगा, तुम अपने लिए कोई और वुमेन ढूंढ लो। पर वो मना कर देता है कि मुझे इस सब में कोई इंटरेस्ट नहीं है। वो हैरान होकर कहता है कि तुम फिर से यही कह रहे हो, तो फिर बाई युक्शिन कौन थी, क्या तुम कुछ छुपा रहे हो? तो वो बताता है कि पास्ट में बस मेरा उस पर क्रश था और कुछ नहीं। उसके बाद वो वेवे से मिलने जाता है, पर उसके रूम का डोर लॉक था। तो वो सोचता है कि शायद मैंने इस बार उसे बहुत ज्यादा हर्ट कर दिया, सोचकर वहाँ से चला जाता है। उसके जाने से वो रिलैक्स होती है, पर उसका हार्ट बीट फास्ट हो रहा था। तो वो सोचती है क्या मैं उसकी तरफ अट्रैक्ट हो रही हूँ। और सीन ये कट होता है। नेक्स्ट सीन में ग्रैंडपा यतिंग को बता रहे थे कि एच फाउंडेशन के चेयरमैन ने तुम्हें चैरिटी मीटिंग में अपनी वाइफ को लाने के लिए कहा है, तो वहाँ पर वेवे को अपने साथ ले जाना। तो वो कहता है चेयरमैन ऐसे कैसे कह सकते हैं, उन्हें तो इसके सिचुएशन के बारे में पता है। ग्रैंडपा कहते हैं तुम्हें एम्बेरस होने की क्या जरूरत है, ये बात तो सभी को पता है, इसलिए तुम वेवे को अपने साथ ले जाकर सबका मुंह बंद कर दो। पर वो कहता है क्या मैं बिना फीमेल कंपेनियन के उस मीटिंग में नहीं जा सकता? और मन ही मन सोच रहा था कि वेवे मुझे माफ कर देना, हम दोनों का दूर रहना ही हम दोनों के लिए अच्छा है, सोचकर वहाँ से चला जाता है। और ग्रैंडपा बस गुस्सा करते रह जाते हैं कि तुम मेरी बात कैसे काट सकते हो। वही वही ये सब कुछ सुनकर सोचती है कि मुझे भी उस चैरिटी मीटिंग में जाना है, और वो अपना गेटअप चेंज करके वहाँ पहुँच जाती है। और वहाँ वो एक बंदे से मिलती है जिसकी वो फीमेल कंपेनियन बनकर आई थी। वो लोग बात कर ही रहे थे कि तभी वहाँ पर यतिंग आता है। तभी उसे एक पर्सन पूछता भी है क्या आप किसी फीमेल कंपेनियन को लेकर नहीं आए? तो वो यही कहता है क्या मैं बिना फीमेल कंपेनियन के यहाँ नहीं आ सकता? तो वो ये कहकर वहाँ से चला जाता है कि ऐसी कोई बात नहीं है। उसे देखकर वे भी सोच रही थी कि ये तो सच में किसी को नहीं लेकर आया, मुझे तो लग रहा था कि शायद ये किसी रैंडम गर्लफ्रेंड को ढूंढ कर लेकर आएगा। और उसका फ्रेंड भी यतिंग के बारे में बताने लगता है कि वो अभी का फेंग ग्रुप का सीईओ है, वो अभी अभी कोमा से बाहर आया है और उसने एक फुल लड़की से मैरिज किया है। वो ये सब इसलिए बता रहा था क्योंकि उसे पता ही नहीं था कि वो पहले से ही उसे जानती है और वही उसकी वाइफ है। तभी वहाँ पर यातिन की एक्स गर्लफ्रेंड यूशिन आ जाती है और उसे देखकर वो शॉक्ड हो जाता है। और यहाँ पर ये पार्ट खत्म हो जाता है।